आखिर Karishma Kapoor और उनके पूर्व पति Sanjay Kapoor के रिश्ते की सच्चाई क्या है, क्या आप जानते हैं? Karishma Kapoor के पति Sanjay Kapoor ने उन्हें अपने दोस्तों के साथ सोने के लिए मजबूर किया था। क्या आपको पता है, शादी के कुछ साल बाद ही दोनों के बीच झगड़े शुरू हो गए थे? क्या आप यकीन करेंगे, करिश्मा ने अपने पति के ऊपर मानसिक और शारीरिक रूप से प्रताड़ना के आरोप लगाए थे। आखिर क्या वजह रही दोनों के तलाक की, जानेंगे और भी बहुत कुछ आज के वीडियो में। Karishma Kapoor भारतीय सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री हैं, जिन्होंने उन्नीस सौ नब्बे के दशक और दो हज़ार के दशक की शुरुआत में कई सफल फिल्में दी हैं। अपने अभिनय करियर के अलावा Karishma Kapoor अपने व्यक्तिगत जीवन और विवाह को लेकर भी चर्चा में रही हैं। करिश्मा ने दो हज़ार तीन में उद्योगपति Sanjay Kapoor से शादी की थी, लेकिन उनका यह रिश्ता कई उतार चढ़ाव से गुजरा और अंततः तलाक में खत्म हुआ। उनके विवाह और तलाक की कहानी ने मीडिया में काफी सुर्खियां बटोरी। करिश्मा और संजय की मुलाकात। Karishma Kapoor और Sanjay Kapoor की मुलाकात एक आम परिचय के जरिए हुई थी। Sanjay Kapoor दिल्ली के एक प्रमुख उद्योगपति परिवार से आते हैं और रियल एस्टेट व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। दोनों की शादी उनतीस सितंबर दो हज़ार तीन को हुई और यह शादी उस समय बॉलीवुड और बिजनेस जगत की सबसे चर्चित शादियों में से एक थी। करिश्मा उस समय अपने फिल्मी करियर के शिखर पर थीं और शादी के बाद उन्होंने फिल्मों से धीरे धीरे दूरी बनानी शुरू कर दी। रिश्ते में समस्याएं। शादी के बाद कुछ सालों तक करिश्मा और संजय का जीवन ठीक ठाक चलता रहा, लेकिन कुछ ही समय बाद उनके रिश्ते में समस्याएं आनी शुरू हो गईं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Sanjay Kapoor के साथ करिश्मा के रिश्ते में कई बार खटास आई। करिश्मा ने अपने पति पर बेवफाई और अनुचित व्यवहार का आरोप लगाया। वहीं Sanjay Kapoor ने करिश्मा पर आरोप लगाया कि करिश्मा ने उनसे सिर्फ पैसों के लिए शादी की थी। करिश्मा ने अपने रिश्ते के बारे में खुलकर कहा कि संजय उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। संजय ने उन्हें मानसिक और भावनात्मक रूप से प्रताड़ित किया, जिससे उनका वैवाहिक जीवन काफी मुश्किल बन गया। तलाक और कानूनी विवाद। करिश्मा और संजय के बीच रिश्ते इतने तनावपूर्ण हो गए थे कि दो हज़ार दस में दोनों ने अलग होने का फैसला किया और दो हज़ार चौदह में करिश्मा ने तलाक के लिए अर्जी दाखिल की। इस तलाक के दौरान कई विवाद उभरे, जिसमें बच्चों की कस्टडी और आर्थिक समझौते प्रमुख थे। करिश्मा और संजय की दो संतानें हैं, एक बेटी समायरा और एक बेटा कियान। दोनों बच्चों की कस्टडी को लेकर करिश्मा और संजय के बीच लंबी कानूनी लड़ाई चली। अंततः बच्चों की कस्टडी करिश्मा को मिली, जबकि संजय को बच्चों से मिलने का अधिकार दिया गया। करिश्मा ने अपने तलाक के मामले में संजय पर गंभीर आरोप लगाए, जिसमें उन्होंने कहा कि संजय ने उनका शारीरिक और मानसिक शोषण किया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि संजय ने उनके साथ अनुचित व्यवहार किया और उन्हें अपने मित्रों के सामने अपमानित किया। वहीं संजय ने भी करिश्मा पर आरोप लगाए कि उन्होंने शादी पैसों के लिए की थी और परिवार के साथ सही से पेश नहीं आई। इस तरह का सार्वजनिक विवाद मीडिया में काफी चर्चा का विषय बना रहा। तलाक के बाद का जीवन। तलाक के बाद Karishma Kapoor ने अपने जीवन को पुनः स्थापित किया और वह अपने बच्चों की परवरिश पर ध्यान केंद्रित करने लगी। उन्होंने फिल्मों में वापसी करने की कोशिश की और कुछ प्रोजेक्ट्स में काम किया, लेकिन उनका फोकस ज्यादातर अपने परिवार और निजी जीवन पर ही रहा। वहीं Sanjay Kapoor ने भी एक बार फिर शादी कर ली। उन्होंने प्रिया सचदेव से शादी की, जो एक मॉडल और बिजनेस वुमन है। संजय का यह रिश्ता करिश्मा के साथ उनके विवाह से अलग है और वह अब एक शांतिपूर्ण जीवन जी रहे हैं। तलाक के बाद करिश्मा ने अपने जीवन में स्थिरता पाने की कोशिश की और वह अपने बच्चों के साथ एक शांतिपूर्ण जीवन जी रही हैं।